Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका UP police constable का 25 अगस्त के 2nd shift का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 25 अगस्त के 2nd shift के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो UP police constable exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हम लोग जीके के प्रश्न को जो वो सॉल्व करने वाले हैं, तो जीके में जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि श्रीलंका के जो है राष्ट्रीय मुद्रा जो है वो पूछा गया था। तो देखिए श्रीलंका देश का जो राष्ट्रीय मुद्रा है ना वो आपका श्रीलंका रूपी है, तो ऑप्शन डी रूपी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर रिंगित की बात कर ले तो देखिए ये जो आपका रिंगित है ना ये आपका मलेशिया देश का जो वो आपका मुद्रा है। इसके अलावा अगर क्यात की बात कर ले तो देखिए ये जो आपका क्यात है ना ये आपका म्यांमार देश का जो वो मुद्रा है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि वर्ष 2021 में मार्च के अंत में जो है प्रसारित 2000 रुपए के नोट का जो मूल्य है ना वो क्या था, और इसमें आपको जो है रुपए ट्रिलियन में, अ, ट्रिलियन में जो वो बताना था। तो देखिए वर्ष 2021 में मार्च के अंत में प्रसारित 2000 रुपए का नोट का जो मूल्य था ना वो आपका 4.90 ट्रिलियन था। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि निम्न में से कौन सा देश जो है अपने अनोखे ज्वालामुखी परिदृश्य के कारण भूतापीय ऊर्जा के व्यापक उपयोग के लिए जो है वो जाना जाता है। तो देखिए भूतापीय ऊर्जा के व्यापक उपयोग के लिए जो है ये आपका आइसलैंड देश जो है वो जाना जाता है। तो ऑप्शन ए आइसलैंड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि शहरी क्षेत्रों के, अ, से उपनगरों की ओर पलायन करने वाले आर्थिक रूप से सुरक्षित श्वेत लोगों को जो है ये क्या कहा जाता है। तो देखिए शहरी क्षेत्रों से उपनगरों की ओर पलायन करने वाले आर्थिक रूप से सुरक्षित श्वेत, अ, सुरक्षित श्वेत लोगों को जो है ये आपका वाइट फ्लाइट यानी सफ़ेद उड़ान जो है वो कहा जाता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि अफ्रीका में कितने देश जो है वो मौजूद हैं। तो देखिए वर्तमान में अफ्रीका में जो है ये आपके 54 देश जो है वो मौजूद हैं। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत में ऑपरेशन ग्रीन हंट जो है ये क्या है। तो देखिए ग्रीन हंट की बात कर ले तो ये जो आपका एंटी नक्सलाइट ऑपरेशन यानी नक्सल विरोधी अभियान है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका डब्ल्यू पी आई का जो फुल फॉर्म पूछा गया था, तो देखिए डब्ल्यू पी आई का जो फुल फॉर्म होता है ना ये आपका होलसेल प्राइस इंडेक्स होता है। तो option D wholesale price index आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि वित्तीय या बैंकिंग प्रणाली को प्रत्येक वर्ष कितने करोड़ आधार मुद्रा के संदर्भ में जो है अतिरिक्त बढ़ावा मिलेगा। तो देखिए इसका आंसर मुझे नहीं पता है, जिस भी बच्चे को अगर इसका 100% एक्यूरेट आंसर पता है तो आप कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं आपका कमेंट को जो है वो पिन कर दूंगा। लेकिन आपको 100% एक्यूरेट जो है आंसर जो है वो पता होना चाहिए, क्योंकि मैं आपको कभी भी गलत आंसर की जो वो प्रोवाइड नहीं करता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संधि जो है बच्चों के अधिकारों पर जो वो केंद्रित है। तो देखिए ये जो आपका सीआरसी है ना, जिसका full form convention on rights of child होता है, और ये जो आपका सीआरसी जो है ना, जो कि आपका बच्चों के अधिकारों पर जो वो केंद्रित है, तो ऑप्शन बी सीआरसी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि कौन सी कंपनी जो है भारतीय गैस एक्सचेंज पर घरेलू गैस का व्यापार करने वाली भारत की पहली कंपनी जो वो बन गई है। तो देखिए भारत की जो पहली कंपनी है ना, ये आपका ओएनजीसी, जिसका फुल फॉर्म होता है वो आपका oil and natural gas corporation limited, यानी ऑप्शन सी जो है ये आपका पहली कंपनी जो वो भारत में बन गया है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट यहाँ पर आपका आया था कि सार्क का जो वो फुल फॉर्म पूछा गया था। तो देखिए सार्क का जो फुल फॉर्म होता है ना वो आपका क्या होता है, तो ये आपका South Asian Association for Regional Cooperation होता है, यानी ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले वर्तमान में सार्क में कितने सदस्य देश हैं, तो देखिए वर्तमान में आपके आठ सदस्य देश हैं। और सार्क का जो गठन है ये कब हुआ था, तो देखिए सार्क का जो गठन है ना ये आपका उन्नीस सौ पचासी में हुआ था, और इसका जो मुख्यालय ये कहाँ पर है, तो ये आपका जो है काठमांडू में है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि समीक्षकों द्वारा प्रशंसित Netflix OTT series Delhi crime का जो निर्देशन है ना ये किसने किया था, तो देखिए दिल्ली क्राइम का जो निर्देशन है ना तो ये आपका रिची मेहता के द्वारा जो है दिल्ली क्राइम का निर्देशन जो है वो किया गया था। तो ऑप्शन सी रिची मेहता आपका करेक्ट आंसर होगा। अर्थव्यवस्था की दृष्टि से आईसी आईटीसी का जो वो फुल फॉर्म पूछा गया था, तो देखिए इकोनॉमिक्स में आपका जो है आईटीसी का जो फुल फॉर्म होता है ना ये आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट होता है। तो ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि भारत में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस जो है ये किस महीने में मनाया जाता है, तो देखिए अगर आपको पता होता कि भारत में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस जो है ये कब मनाया जाता है, तो ये आपका 26 नवंबर में मनाया जाता है। तो यहाँ पे आपसे महीना पूछा गया था, तो नवंबर महीना ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बात कर ले अंतर्राष्ट्रीय दुग्ध दिवस ये जो है किस महीने में मनाया जाता है, तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय दुग्ध दिवस जो है ये आपका जून के महीने में मनाया जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि राष्ट्रीय जल राजमार्ग अधिनियम 1956 जो है ये किस कर नीति पर जो वो लागू होता है, तो देखिए राष्ट्रीय राजमार्ग अधिनियम 1956 जो है ये आपका टोल टैक्स नीति पर जो वो लागू होता है। तो ऑप्शन डी टोल टैक्स आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि गलीलियन उपग्रह या फिर चार चंद्रमा किस ग्रह के हैं, तो देखिए ये जो आपका गलीलियन उपग्रह है ना ये आपके बृहस्पति ग्रह के हैं। तो ऑप्शन सी जुपिटर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि लोकसभा भंग करने की जो शक्ति है ना ये किसके पास होता है? तो देखिए लोकसभा भंग करने की जो शक्ति है ना ये राष्ट्रपति के पास होता है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी मनरेगा का जो है एक विशेषता है। तो देखिए मनरेगा की अगर विशेषता की बात कर ले तो ये आपका प्रति वर्ष सौ दिन का वेतन की जो राज रोजगार की गारंटी जो वो प्रदान करता है। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि आसियान के संबंध में भारत की जो एक्ट ईस्ट नीति है ना इसका क्या महत्व है? तो देखिए आसियान के संबंध में भारत के एक्ट ईस्ट नीति का जो महत्व है ना ये दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के साथ जो है आर्थिक, इसके अलावा सामरिक और सांस्कृतिक संबंधों को जो वो बढ़ावा देना है। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि हाल ही में किस मिशन को जो है अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए 2024 का जो है John L Jack Swigert junior पुरस्कार जो है वो मिला है। तो देखिए 2024 में जो John L Jack Swigert junior का जो पुरस्कार है ना ये आपके चंद्रयान थ्री मिशन को जो है वो दिया गया है। तो ऑप्शन ए चंद्रयान थ्री मिशन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका डीडीओएस का जो है फुल फॉर्म पूछा गया था। तो देखिए डीडीओएस का जो फुल फॉर्म होता है ना ये आपका डिस्ट्रीब्यूटेड डेनियल ऑफ सर्विस होता है। तो ऑप्शन डी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। 2014 में भारत में नोबेल शांति पुरस्कार जो ये किसने प्राप्त किया है? तो देखिए 2014 में जो भारत में नोबेल शांति पुरस्कार है ना ये कैलाश सत्यार्थी को जो वो दिया गया था। तो ऑप्शन बी कैलाश सत्यार्थी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर पूछा जाए 1913 में ये जो है किसे दिया गया था, तो ये गीतांजलि पुस्तक के लिए जो है रविन्द्रनाथ टैगोर को साहित्य के क्षेत्र में जो है ये नोबेल पुरस्कार जो है वो दिया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा भारत में आपके जो है नोबेल शांति पुरस्कार पाने वाली पहली महिला कौन थी? तो ये आपका मदर टेरेसा थी। और मदर टेरेसा को जो है ये आपका उन्नीस सौ उन्यासी अस्सी में जो है नोबेल शांति पुरस्कार से जो वो सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि प्रसिद्ध पुस्तक the return of the native, ये जो पुस्तक है ना ये किसके द्वारा जो है वो लिखा गया है? तो देखिए the return of the native ये जो पुस्तक है ना ये आपके थॉमस हार्डी के द्वारा जो है वो लिखा गया है। तो ऑप्शन डी थॉमस हार्डी आपका करेक्ट आंसर होगा। एलोरा निम्नलिखित में से किस राज्य में जो है एक पवित्र स्थल है? तो देखिए अजंता और एलोरा जो है ये आपका महाराष्ट्र राज्य में है। तो ऑप्शन डी महाराष्ट्र आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि नीति विज्ञानी ये जो है कौन है? तो देखिए नीति विज्ञानी यानी एथोलॉजिस्ट की बात कर ले तो ये जो आपके वैसे वैज्ञानिक होते हैं जो जंगली जानवरों के व्यवहार का जो वो अध्ययन करते हैं। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि उत्तर प्रदेश से उत्पन्न कौन सा पारंपरिक नृत्य रूप जो है अपनी नाटकीय कहानी कहने और जटिल फुटवर्क के लिए जो वो पहचाना जाता है। तो देखिए ये जो आपका उत्तर प्रदेश का जो शास्त्रीय नृत्य है ना, कथक नृत्य, ये जो अपना जो है नाटकीय कहानी कहने और जटिल फुटवर्क के लिए जो वो पहचाना जाता है। तो ऑप्शन बी कथक नृत्य आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। या फिर आप, आपको नहीं पता होता तो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी जो वो चूज कर सकते थे। उत्तर प्रदेश का आपका कौन सा जो पारंपरिक नृत्य है, तो ये कथक है। छऊ तो हो गया, ये आपका बंगाल, उड़ीसा और झारखंड का हो गया। कुचिपुड़ी जो ये आपका आंध्र प्रदेश का हो गया। भरतनाट्यम जो है ये आपका तमिलनाडु का हो गया। तो इस प्रकार से ऑप्शन से भी आप छाट सकते थे कि उत्तर प्रदेश का पारंपरिक नृत्य कौन सा है, तो ऑप्शन बी कथक आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप क्वेश्चन के साथ साथ ऑप्शन भी जरूर देखा कीजिए, ताकि एग्जाम में जो आपको हेल्प हो सके कि ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी जो आप वो आंसर को जो वो छांट सकते हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना यानी P M F B Y, ये जो आपका इसका क्या उद्देश्य है। तो देखिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की बात कर ले तो ये जो आपका कृषि क्षेत्र में सस्टेनेबल उत्पादन का जो वो समर्थन करना है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि ट्विटर और इंस्टाग्राम जैसे जो सोशल मीडिया और प्लेटफॉर्म होते हैं ना, वहाँ पे वेरीफाइड अकाउंट का क्या दर्शाता है। तो देखिए आप इंस्टाग्राम पे देखे होंगे जिनका वेरीफाइड अकाउंट होता है उन्हें जो वो ब्लू टिक मिल जाता है, और ये जो है वेरीफाइड अकाउंट ये जो है क्या दर्शाता है यानी क्या इंडिकेट करता है, तो ये आपका खाता एक सार्वजनिक व्यक्ति या संगठन से संबंधित है और ये जो आपका प्रमाणित करता है। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका कि मानव अधिकारों को सार्वभौमिक घोषणा का कितनी भाषाओं में जो है अनुवाद किया गया है। तो देखिए मानव अधिकारों के सार्वभौमिक घोषणा का जो है ये 500 से अधिक भाषाओं में जो है अनुवाद किया गया है। तो ऑप्शन सी 500 से अधिक भाषा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि ये जो रियल है ना ये किस देश की मुद्रा है। तो देखिए रियल की बात कर ले तो ये आपका ब्राजील देश की जो वो मुद्रा है। और देखिए मुद्रा से जो आपके लगातार प्रश्न जो वो पूछे जा रहे हैं हर शिफ्ट में, तो जिनका भी 30 और 31 को एग्जाम है तो आप हर देश का जो मुद्रा जरूर देख लीजिएगा, या फिर आप कमेंट कर, कर दीजिएगा कि सर एक मुद्रा पे वीडियो ले आइए, तो मैं आपको कल जो है आपको मुद्रा पे वीडियो ले आऊँगा, लेकिन आपको कमेंट करके जो वो बताना होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत की लुक ईस्ट नीति का जो मुख्य उद्देश्य है ना ये क्या है। तो देखिए भारत के लुक ईस्ट नीति का जो मुख्य उद्देश्य है ना ये दक्षिण पूर्व एशिया के साथ जो है आर्थिक और सामरिक संबंधों को जो वो मजबूत करना है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और एक बात आपसे कहना चाहता हूँ दोस्तों, मैं कभी किसी वीडियो में आपको नहीं कहता हूँ, लेकिन मैं आपको ये बता दूंगा कि आप लोग वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन आप लोग वीडियो को लाइक करना या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद है तो लाइक और सब्सक्राइब जो वो ज़रूर किया कीजिए। आप लोग भूल जाते हैं, आप लोग भूलिएगा बिल्कुल भी मत। नेक्स्ट आपका यहाँ पर क्वेश्चन आया था कि 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के समय जो है भारत के वासराय कौन थे। तो देखिए 1942 में जो आपका भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था ना, उस समय जो भारत के वासराय थे ना ये आपके लिनलिथगो थे। तो option D, sorry option D Linlithgow आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्न में से कंप्यूटर में इनपुट से पहले या उसके दौरान जो है डेटा बदलना, ये जो है किसमें शामिल होता है? तो देखिए ये जो आपका डेटा जो डिडलिंग होता है ना, इसमें जो आपके कंप्यूटर में इनपुट से पहले या उसके दौरान डेटा जो है वो बदलना शामिल है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन में जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि ट्रेडमार्क, कॉपीराइट और पेटेंट ये जो है क्या है? तो देखिए ट्रेडमार्क, कॉपीराइट और पेटेंट जो है ना, ये आपके इन इंटेंजिबल एसेट्स यानी अमूर्त संपत्ति है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि कौन सा देश 2021 में जो है बिटकॉइन को कानूनी मुद्रा के रूप में उपयोग करने वाला जो है ये पहला देश बन गया है। तो देखिए बिटकॉइन को कानूनी मुद्रा के रूप में उपयोग करने वाला जो पहला देश है ना, ये आपका अल सल्वाडोर जो है वो बन गया है। तो ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है प्रयोगशाला में नियंत्रित केंद्रीय संलयन प्राप्त करने वाला ये जो है पहला देश जो है वो बन गया है। तो देखिए ये जो आपका यूनाइटेड किंगडम देश है ना, ये प्रयोगशाला में नियंत्रित केंद्रीय संलयन प्राप्त करने वाला जो ये पहला देश जो है वो बन गया है। तो यूनाइटेड किंगडम आपका करेक्ट आंसर होगा। किस दिन को जो है धूम्रपान निषेध दिवस के रूप में जो है वो मनाया जाता है? तो देखिए ये जो आपका धूम्रपान जो निषेध दिवस है ना, ये आपके मार्च का दूसरे बुधवार को जो है वो मनाया जाता है। तो ऑप्शन ए मार्च का दूसरा बुधवार आपका करेक्ट आंसर होगा। भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय ये जो है कौन सा है? तो देखिए भारत का जो सबसे बड़ा संग्रहालय है ना, ये भारतीय संग्रहालय कोलकाता का है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए जीके जीएस का मैंने आपको करा दिया है। अब हम लोग हिंदी के प्रश्न को जो वो सॉल्व कर लेते हैं। तो हिंदी में जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि चरण कमल बंदो हरि राय में कौन सा अलंकार है? तो देखिए इस पंक्ति में जो है ये आपका रूपक अलंकार है। तो ऑप्शन बी रूपक अलंकार आपका करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से कौन सा शब्द जो है गौ का अर्थ नहीं है? तो देखिए गौ का जो आपका इसमें अर्थ होगा नहीं होगा, यहाँ पे नहीं है पूछा गया है, तो ये आपका गज होगा। तो ऑप्शन सी गज आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि गौ का जो अर्थ होता है वो आपका नदी भी होता है, इंद्रिय भी होता है और गाय भी होता है, लेकिन ये आपका गज नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से प्रेरणार्थक क्रिया कौन सा है? तो देखिए इसमें जो आपका प्रेरणार्थक क्रिया है ना, ये आपका जगाना है। तो ऑप्शन ए जगाना आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि अमित और अमित शब्द युग्म का जो वो सही अर्थ बताना है। तो देखिए इस अमित का जो मतलब होता है ना, ये तो आपका बहुत हो जाता है, तो देख लेंगे कि बहुत किस में है, तो ये आपका डी में दिया गया है। और इस अमित का जो मतलब होता है ना, ये आपका शत्रु होता है, तो ऑप्शन डी बहुत और शत्रु आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि यदि बारिश होती तो सूखा ना पड़ता, इस वाक्य में काल का जो है कौन सा रूप है? तो देखिए यदि बारिश होती तो सूखा ना पड़ता, ये जो आपका हेतु हेतु मध्य भूतकाल जो है ये उदाहरण है, तो ऑप्शन सी हेतु हेतु मध्य भूतकाल आपका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का जो वो चयन करना था। तो देखिए आपको चारों वाक्य को जो वो पढ़ लेना था और इसमें जो आपका शुद्ध वाक्य है ना वह एक विदुषी महिला थी, ये जो आपका शुद्ध वाक्य है। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ज्ञानपीठ पुरस्कार जो ये किस भाषा से संबंधित है? तो देखिए ज्ञानपीठ पुरस्कार जो आपके चौबीस भाषाओं में जो वो दिए जाते हैं और ये जो आपके संविधान की आठवीं अनुसूची की सभी भाषाओं बाईस जो भाषाएं हैं उसमें दिया जाता है। इसके अलावा अंग्रेजी भाषा में भी जो है वो दिया जाता है। तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि वह कौन सा समास है जिसका उत्तर जो वो प्रधान होता, उत्तर पद जो होता है वो प्रधान होता है, किंतु प्रथम जो पद होता है ना ये द्वितीय पद की विशेषता जो वो बतलाता है। तो देखिए ये जो आपका कर्मधारय समास होता है ना इसका उत्तर पद जो है ये प्रधान होता है, लेकिन आपका प्रथम पद जो होता है ना ये द्वितीय पद की जो वो विशेषता बतलाता है। तो ऑप्शन बी कर्मधारय समास आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि जिसकी तुलना ना की जा सके वाक्यांश के लिए जो है एक शब्द बताना था। तो देखिए जिसकी तुलना किया जा सके ये तो आपका तुलनीय होता है, लेकिन यहाँ पे ना किया जा सके बताया गया है। तो देखिए जिसकी तुलना ना किया जा सके ना उसे जो है अतुलनीय जो है वो कहा जाता है। तो ऑप्शन ए अतुलनीय आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि ई उ उ ये जो आपके किस प्रकार के स्वर हैं? तो देखिए ई उ ये जो आपके संवृत जो है वो स्वर हैं। तो ऑप्शन डी संवृत आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि गो शब्द का जो है वचन जो है वो पहचानना था। तो देखिए गो शब्द में जो आपका वचन होगा ना वो आपका एक वचन होगा। तो ऑप्शन ए एक वचन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। कांठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, इसका जो अर्थ जो है वो बताना था। तो देखिए कांठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, इसका जो अर्थ होगा ना वो छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित शब्द का कौन सा कारक है? तो आपको जो ये वाक्य पढ़ लेना था। अनुज की किताब जो है वो मेज पर है। तो देखिए जब भी आपका का के की शब्द में वाक्य में आ जाना तो ये आपका संबंध कारक हो जाता है। तो ऑप्शन डी संबंध कारक आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि आ, मंदिर और मंदिरा युग्म का जो उपयुक्त अर्थ बताने वाला युग्म कौन सा है? तो देखिए आपका जो मंदिर और मंदिरा युग्म का उपयुक्त अर्थ बताने वाला जो युग्म है ना ये तो मंदिर का आपका देवालय हो जाता है और इस मंदिरा का मतलब जो है ये आपका अश्वशाला हो जाता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर अचल शब्द का जो है संभिन्नार्थक पूछा गया था। तो देखिए अचल शब्द का जो संभिन्नार्थक होता है ना ये आपका पर्वत और स्थिर होता है। तो ऑप्शन डी पर्वत और स्थिर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका आकाश का जो है पर्यायवाची शब्द पूछा गया था। तो देखिए आकाश का जो पर्यायवाची शब्द होता है ना ये आपका व्योम होता है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा।
हेडमास्टर शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो देखिए हेडमास्टर शब्द में जो है ये आपका हेड शब्द का जो वो प्रयोग, उपसर्ग का जो वो प्रयोग हुआ है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वरिष्ठ साहित्यकार काशीनाथ सिंह को जो है उनकी कृति रेहन पर रखदू यानी रेहन पर रखदू के लिए जो है किस सम्मान से जो इन्हें सम्मानित किया गया था? तो देखिए रेहन पर रखदू के लिए काशीनाथ सिंह को जो है ये आपके साहित्य अकेडमी पुरस्कार से जो वो सम्मानित किया गया था, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि निम्न में से कौन सा शब्द जो वो तत्सम है? तो देखिए इसमें जो आपका आलस्य जो शब्द है ना ये आपका तत्सम शब्द है, तो ऑप्शन डी आलस्य आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। श्याम को पुस्तक पढ़नी है, यह जो है किस वाच्य का उदाहरण है? तो देखिए श्याम को पुस्तक पढ़नी है ये जो है किस वाच्य का है? तो ये आपका कर्म वाच्य का है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्वर नहीं है? तो देखिए ये जो आपका न है ना, ये आपका स्वर नहीं है बल्कि आपका ये व्यंजन है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। प्रत्यंग किस समास का उदाहरण है? तो देखिए ये जो आपका प्रत्यंग है ना ये आपका अव्ययीभाव समास का जो वो उदाहरण है, तो अव्ययीभाव ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। आंशिक शब्द में प्रत्यय क्या है? तो देखिए आंशिक शब्द में जो है ये आपका कौन सा प्रत्यय है? तो ये आपका इक प्रत्यय है, तो ऑप्शन बी इक प्रत्यय आपका करेक्ट आंसर होगा। यामा के रचयिता कौन है? तो देखिए यामा के जो रचयिता है ना ये आपके महादेवी वर्मा है, तो ऑप्शन बी महादेवी वर्मा आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि प्रेरणा स्टूडियो जाएगी, इसमें जो है काल का जो भेद है वो बताना था। तो देखिए प्रेरणा स्टूडियो जाएगी, इस काल में जो आपका भेद है ना वो सामान्य भविष्यत काल का है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से कौन सा शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है? तो आपको जो वो स्त्रीलिंग बताना था। तो देखिए ये जो आपका आई शब्द है ना ये आपका स्त्रीलिंग है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि कल कानन आ, कल कानन कुंडल मोर पखा उर्पे बनमाल विराजत, इस वाक्य पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो देखिए कल कानन कुंडल मोर पखा उर्पे बनमाल विराजत, इस वाक्य में जो है यह आपका अनुप्रास अलंकार है, तो ऑप्शन डी अनुप्रास आपका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से अर्धविराम का जो है चिन्ह कौन सा है? तो देखिए चिन्हों से आपके लगातार प्रश्न आ रहे हैं। तो देखिए अर्धविराम का जो चिन्ह होता है ना ये आपका ये होता है, ऑप्शन सी में जो आपका दिया गया है ये आपका अर्धविराम का चिन्ह है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर ऑप्शन डी को देखें तो ये देखिए ये जो आपका ऑप्शन डी है ना ये आपका किसका चिन्ह है? तो ये आपका विवरण का चिन्ह है। इसके अलावा अगर ऑप्शन बी की ओर देखें तो देखिए ये जो आपका ऑप्शन बी है ना ये आपका योजक चिन्ह है, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा अगर ऑप्शन ए की ओर देखें तो देखिए ये जो आपका ऑप्शन ए है ना ये आपका रेखांकन का जो वो चिन्ह है, तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ बताया था कि कौन सा वाक्य जो वो शुद्ध है, तो आपको चारों ऑप्शन को जो वो पढ़ लेना था। और इसमें जो आपका शुद्ध वाक्य है ना वो गलियों को चौड़ा करना आवश्यक है, ये जो आपका शुद्ध वाक्य जो वो दिया गया है, तो ऑप्शन डी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि कामायनी के रचनाकार कौन है? तो देखिए कामायनी पुस्तक के जो रचनाकार है ना ये जयशंकर प्रसाद है, तो ऑप्शन डी जयशंकर प्रसाद आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि अरे उसने तो कमाल कर दिया, इसमें कौन सा आपका वाचक है? तो देखिए अरे यहाँ पे आप ये चिन्ह देख रहे होंगे तो ये आपका विस्मयादि वाचक है, तो ऑप्शन बी विस्मयवाचक आपका करेक्ट आंसर होगा। मौन का जो वो आपका विलोम शब्द पूछा गया था, तो देखिए मौन का जो विलोम शब्द होता है ना ये आपका क्या होता है, तो ये आपका मुखर होता है। तो ऑप्शन मुखर किस में दिया गया, तो ये आपका ऑप्शन डी में दिया गया है, तो बत्तीस का ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद तैंतीस से सैंतीस जो है आपका गद्यांश का प्रश्न पूछा गया था। आप ये गद्यांश को एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए, मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा ये भी कर देता हूँ, पूरा आपको दिखा देता हूँ। आप थोड़ा सा वीडियो पॉज करके जो है आप ये पूरा पढ़ लीजिए पहले तो, या फिर वीडियो पॉज करके भी जो आप पूरा पढ़ सकते हैं। तो गद्यांश पढ़ने के बाद आपका यहाँ पर क्वेश्चन आया था कि गद्यांश के अनुसार अपने सपने को साकार करने के लिए जो है हमें क्या करना होगा। तो देखिए जब आप गद्यांश को पढ़ोगे ना तो हमें अपने सपने को पूरा करने के लिए जो वो कठिन परिश्रम जो वो करना होगा। तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। गधांश गधांश सकार की पीढ़ी के सबसे महान व्यक्ति की जो है क्या महत्वाकांक्षा जो वो रही है। तो देखिए इनकी जो महत्वाकांक्षा है ना ये आपका हर एक आंसू से आंसू मिटाना है, तो हर एक आँख आँख से आंसू मिटाना, ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भविष्य भारतवासियों के लिए जो है ये क्या है। तो देखिए भविष्य जो है ये भारतवासियों के लिए निरंतर प्रयास करने का है, तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत ने अपनी अंतहीन खोज के दौरान क्या विस्तृत नहीं किया है। तो देखिए भारत ने अपने अंतहीन खोज के दौरान जो है ये क्या विस्तृत नहीं किया था, तो ये अपने आदर्श को जो है वो विस्तृत नहीं किया है, तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगाया है उनका करेक्ट आंसर होगा। और आज का जो हिंदी का आपका लास्ट क्वेश्चन आया था कि भारत की सेवा का तात्पर्य निम्न में से क्या है। तो देखिए जब आप गद्यांश को पढ़ोगे तो इसमें आपका भारत की सेवा का जो तात्पर्य है ना ये आपका अपने नेताओं की सेवा करना ये जो है ये जो आपका नहीं दिया गया है। इसके अलावा अज्ञानता एवं बीमारियों को मिटाना है, गरीबी मिटाना है और अवसर की असमानताओं को जो वो मिटाना है, लेकिन अपने नेताओं की सेवा करना ये जो आपका भारत की सेवा का तात्पर्य में से जो आपका नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए हिंदी और जीके के जो है मैंने आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट आंसर की दिया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह UP police की पल पल की अपडेट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.